Hello guys, welcome to my YouTube channel. और आज की जो अपडेट है इसरो की तरफ से है, साथ में विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर। ठीक है, तो क्या वैकेंसी है, क्या पूरा नोटिफिकेशन है, तो हम सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर देखने वाले। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर एडवर्टाइज नंबर कौन सा है। एडवर्टाइज नंबर यहाँ पर आपको दिया है थ्री वन फाइव। ठीक, उससे पहले विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर भी लिखा हुआ है। देखो यहाँ पर की तरफ देखो आप, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर, और यहाँ पर थ्री वन फाइव डेट कब का है, बीस ऑफ मार्च, यानी कि बीस मार्च का आपका यहाँ पर दिया हुआ है। तो एप्लीकेशन यहाँ पर निकले हुए हैं डिफरेंट पोस्ट के लिए। ठीक है, तो कौन एलिजिबल होने वाला और कौन एलिजिबल नहीं है, तो सारी चीज़ें भी हम डिस्कस करने वाले हैं, तो बने रहिए आप इस वीडियो के साथ में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो हमारी फर्स्ट वैकेंसी है उसके बारे में। तो यहाँ पर दिया है पोस्ट नंबर आपका कितना, वन फोर सेवन टू। पोस्ट का नाम क्या है, pharmacist A. Number of vacancy कितनी है आपकी, थ्री दी है। और कौन एलिजिबल होने वाला है, तो अनरिजर्व अगर आप कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो यहाँ पर आप एलिजिबल हो। ठीक है, अदरवाइज आप एलिजिबल नहीं हो, चाहे आप कोई सी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो। अगर क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो कम से कम आपके पास में टेंथ क्लास सर्टिफिकेट होना चाहिए। दूसरा डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास में फार्मेसी के अंदर, तभी आप एलिजिबल हो, अदरवाइज आप एलिजिबल नहीं हो। दूसरी बात करते हैं फिजिकल रिक्वायरमेंट के बारे में। तो यहाँ पर कुछ हमारी फिजिकल रिक्वायरमेंट भी मांगी हुई है, जिसके अंदर कुछ कैटेगरी दी हुई है, कुछ इस प्रकार है। ठीक है, अगर आप देख सकते हो तो यहाँ पर जोन सी भी कैटेगरी के अंदर आप बिलोंग करते हो तो आप इसको अपने आप को चेक करके तभी आप इसको अप्लाई करो। ठीक है, दूसरा यहाँ पर आपको देखो, आपको job का जो नेचर रहेगा वो भी बता दिया कि आपको क्या काम करना होगा और वहाँ पे आपको किस तरह से आपकी चीज़ों को हैंडल करना है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर देखो लिखी हुई है। ठीक है, दूसरी हम पोस्ट के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर दिया हुआ है पोस्ट जो नंबर है आपका कितना है, वन फोर सेवन थ्री। और डिसिप्लिन या फिर कह सकते हो जो पोस्ट का नाम है वो क्या है, lab technician A. Number of post कितनी आपकी यहाँ पर दो रहेगी। और यहाँ पर भी कैटेगरी सेम वही मांगी है, अनरिजर्व कैटेगरी जिसकी दो पोस्ट है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो यहाँ पर नंबर ऑफ जो पहली जो आपकी क्वालिफिकेशन होनी है वो टेंथ पास होना ज़रूरी है। दूसरा यहाँ पर चीज़ें मांगा आपके पास में डिप्लोमा होना आपके पास में होना चाहिए किस चीज़ के अंदर, मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी के अंदर। और यहाँ पर भी सेम चीज़ वही बोला है कि आपके पास में फिजिकल रिक्वायरमेंट ये होना ज़रूरी है, अदरवाइज आप एलिजिबल नहीं हो। तो यहाँ पर भी आपको बता दिया कि आपका job का नेचर क्या रहने वाला है, जैसे यहाँ पर लिखा है रूटीन बायोकेमिस्ट्री। ठीक है, तो सारी चीज़ें अगर आप इसके अंदर देख सकते हो तो अगर आप इनके अंदर काम कर रहे हो या काम को आपको एक्सपीरियंस है तो आप इसमें एलिजिबल हो। ठीक है, नेक्स्ट हम मूव करते हैं अपनी न्यू एलिजिबल जो हमारी कैटेगरी दी हुई है न्यू वैकेंसी के बारे में।
तो वो लिखी हुई है आपके पास में fireman के लिए, ठीक है। तो fireman के अंदर जब हम अगर बात करते हैं तो यहाँ पर एलिजिबल या फिर उसकी पोस्ट या फिर उसका पोस्ट का नंबर क्या रहने वाला है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम पोस्ट नंबर की बात करते हैं तो 1474, ठीक है, ये आपका पोस्ट का नंबर है। पोस्ट का नाम आपका रहेगा यहाँ fireman A. Number of vacancy कितनी है यहाँ पर, 8 आपकी वैकेंसी है। बट यहाँ पर आपकी देखो कैटेगरी वाइज आपको डिवाइड किया हुआ है, तो यहाँ पर आप अनरिजर्व भी यहाँ पर आप एलिजिबल है कि जिसके अंदर आपकी 5 वैकेंसी दी हुई है। ओबीसी के अंदर आपको बात करता हूँ तो 2 वैकेंसी है, एससी के लिए आपकी 1 वैकेंसी है। क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो यहाँ पर 10th पास आपका होना जरूरी है। दूसरी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर लिखा है should satisfy the prescribed physical fitness and physical efficient test standards. अगर आपके पास में ये सारी चीज़ों को आप फुलफिल करते हो तो आप यहाँ पर एलिजिबल हो। दूसरा यहाँ पर भी फिजिकल रिक्वायरमेंट के अंदर ये कैटेगरी आप यहाँ पर दी हुई है, अगर आप इसके अंदर बिलोंग करते हो तो आप अप्लाई कर दीजिए। और यहाँ पर भी देखो job का नेचर आपको बता दे कि आपको क्या काम करना रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो बताया है responding and participating in to a fire rescue and surprise drill calls are directed by the incharge maintenance and testing of fixed portable fire protection system. यानी कि अगर आप इस चीज़ों को के अंदर सारी चीज़ों को फुलफिल करते हो तो आप यहाँ पर एलिजिबल होने वाले हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट हम मूव करते हैं जो उसके अंदर और भी कुछ चीज़ें दी हुई है। तो यहाँ पर देखो कुछ चीज़ें यहाँ पर जनरल कंडीशन बता दी हुई है, इंस्ट्रक्शन आपको दिए हुए हैं। सबसे अगर पहले हम बात करते हैं किस चीज़ के लिए, तो यहाँ पर हम देख लेते हैं सबके लिए। तो सबसे पहले एज लिमिट के बारे में देखते हैं। तो यहाँ पर देखो फर्स्ट पोस्ट के लिए यहाँ पर आपको जो पोस्ट का नाम है आपका pharmacist ए। तो यहाँ पर देखो जो कैटेगरी आपकी जो दी हुई है unreserved OBC S T S T E W S, तो सभी की जो आपकी जो एज होने वाली है 35 ईयर होने वाली है, ठीक है। सैलरी की अगर मैं बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको अप्रॉक्स 35,000 आपको मिलने वाला है। दूसरी पोस्ट के बारे अगर हम बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको जो पोस्ट का नाम है lab technician A. Age limit के हम बारे में बात करें बिल्कुल सेम क्राइटेरिया रहेगा pharmacist की तरह ही, और बट आपकी जो सैलरी रहेगी 30,500 रुपये रहेगी पर मंथ, ठीक है। नेक्स्ट जो आपकी वैकेंसी है वो fireman ए के लिए है, वहाँ पर आपकी जो एज लिमिट है वहाँ पर वो चेंज हो चुकी है। अनरिजर्व के लिए कितना मांगा है आपका 25 ईयर्स और 28 ओबीसी, 30 आपका एससी, एसटी के लिए आपका 25, ओ ई डब्ल्यू एस 25 ईयर्स, ठीक है। और उसके बाद आपका जो सैलरी बन जाता है आपका यहाँ पर अप्रोक्स 25,000 आपका अप्रोक्स आपको मिलने वाला है, जो कि एक्चुअल में दिया कितना है 23,800, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पर एक चीज़ लिखा हुआ है, उसके हम उसके हम बारे में बात कर लेते हैं साथ साथ में। तो यहाँ पर एक चीज़ लिखी हुई है कि minimum age is 18 year for all post, ठीक है। यानी कि कम से कम आपके 18 साल एज होनी चाहिए हो, चाहे आप कोई सी भी पोस्ट के लिए एलिजिबल हो। दूसरा एक चीज़ लिखा है कि ex serviceman और साथ में लिखा है meritorious sports sports person and physical with disability person, यानी कि कहने का मतलब PWD are eligible for age relaxation as per the government of government of India orders. यानी कि जितनी भी आप, अगर आप इन कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपकी जो एज है तो आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, रिलैक्सेशन मिल जाएगा, यानी कि थोड़ी छूट आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो नेक्स्ट मूव करते हैं हम आगे की तरफ, अगर कुछ कंडीशन और दी है तो। तो यहाँ पर बात करते हैं हम सिलेक्शन प्रोसेस की है, कि आपका सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होने वाला है, कि आपका सिलेक्शन कैसे होगा। तो हम बात पहले बात करते हैं pharmacist ए के लिए, ठीक है। तो pharmacist ए के लिए अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर आपको पहला होने वाला है रिटन टेस्ट, दूसरा स्किल टेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है the written test will be conduct first and short listing will be done based on the written test score and required number of candidate. कहने का मतलब यह है आपका जो भी रिटन टेस्ट होगा और फिर आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा और जितने भी आपके कैंडिडेट यहाँ पर जो यहाँ पर टेस्ट के अंदर रिटर्न यानी कि जो रिटन टेस्ट देने वाले हैं उन्हीं को आपको क्या देना होगा, टेस्ट टू देना होगा। बट कब देना होगा, जब आप अगर आप टेस्ट वन को क्वालिफाई करते हैं, यानी कि आपको टेस्ट टू तभी होगा, यानी कि जब आप फर्स्ट को क्वालिफाई करेंगे। टेस्ट टू कौन सा आपका, स्किल टेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ कंडीशन भी आपकी बता दी है कि सिक्सटी परसेंट आपका होना चाहिए, ठीक है, कम से कम। तो अगर नेक्स्ट हम बात करते हैं fireman की तरफ की तरफ, तो fireman के अंदर आपको दिया हुआ है यहाँ पर कुछ यहाँ पर कंडीशन दी हुई है कि आपकी फिजिकल यहाँ पैरामीटर्स आपको दिए हुए हैं, तो क्या क्या होने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हाइट के लिए, ठीक है। हाइट आपकी कितनी होनी चाहिए, 165 सेंटीमीटर आपका होना चाहिए अगर आप किससे बिलोंग करते हो, मैन कैटेगरी से हो, ठीक है। और साथ साथ में आप जनरल कैटेगरी से भी हो तो आपको 165 होना चाहिए। दूसरा, अगर आप एससी कैटेगरी से तो आपका होना चाहिए 160 सेंट, 160 सेंटीमीटर। अगर आप वोमेन हो या लेडी हो कोई तो आप 155 सेंटीमीटर आपका होना चाहिए। वेट के अगर हम बारे में बात करते हैं तो वेट आपका 50 किलोग्राम मेन के लिए, चाहे आप जनरल, जनरल कैटेगरी से हो अगर, ठीक है। अगर आप एस टी एस सी, अगर आप किसी दूसरी कास्ट से बिलोंग करते हो तो आपको कितना होना चाहिए, 46 किलोग्राम आपको होना चाहिए। वोमेन के अगर हम बारे में बात करें तो 43 आपका किलोग्राम वेट होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर सारी जितनी फिजिकल पैरामीटर्स है आपको यहाँ पर दी हुई है। तो हम मूव करते हैं नेक्स्ट, अगर कोई कंडीशन और दी होती है तो। हाँ, तो यहाँ पर देखो एक टेस्ट होने वाला है यहाँ पर, जिसको हम पीएमटी बोलेंगे। तो क्या क्या टेस्ट आपको होने वाला है उसके बारे में बात करते हैं। पहले हम यहाँ पर देखते हैं जो पीएमटी टेस्ट जिसको हम नाम दिया है स्टेज फर्स्ट, ठीक है, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। तो उसके अंदर आपके हाइट का मेजरमेंट होगा, वेट का मेजरमेंट होगा और साथ साथ में आपका विजुअल स्ट्रक्चर एनोमेंटी एबनॉर्मेलिटी आपका होने वाला है। दूसरा आपका है स्टेज वन, यहाँ पर लिखा है फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, यानी कि साथ में फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा। किसके लिए? For those who qualify in PMT, यानी कि अगर आप इन चीज़ों को क्वालिफाई कर देते हो तभी आपका स्टेज वन कंप्लीट हो जाएगा। और दूसरा यहाँ पर आपका जो दूसरा टेस्ट है वो स्टार्ट हो जाएगा। उसके अंदर आपको क्या करना होगा, मेल कैंडिडेट के लिए आपको 500 मीटर की दौड़ लगानी है सात मीटर के अंदर, सात मिनट के अंदर, ठीक है। अगर आप 40 साल से अबव है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, फिर आठ मिनट का टाइम मिलेगा और आपकी जो लेंथ रहेगी वो जो है दूरी रहेगी वो 500 मीटर ही रहेगी, ठीक है। फीमेल के अगर हम बारे में बात करते हैं तो आपको चार मिनट के अंदर 800 मीटर की दौड़ रेस को कंप्लीट करना है, ठीक है। अगर आपकी एज 40 से ऊपर है, 40 ईयर से, तो आपको कितना करना रहेगा, फिर फाइव मिनट के अंदर आपको कंप्लीट करना होगा, ठीक है। उसके बाद में लिखा है candidate who get qualified in the stage first physically efficiency test PET, यानी कि shall only be allowed to participate in the detail medical examination, यानी कि आपका डीएमई तभी होने वाला है अगर आप इन चीज़ों को क्वालिफाई कर लेते हो, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इसके अंदर जो कंडीशन और दी है हमारे पास में। तो यहाँ पर देखो डीएमई की पूरी स्ट्रक्चर बताई हुई है कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, तो आप इन सभी चीज़ों को अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर इनको देख सकते हो। और यहाँ पर सबमिशन का फॉर्म किस तरीके से आपको करना है, यानी कि फॉर्म कैसे सबमिट करना है आपको, तो उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं एक बार। तो फॉर्म का सबमिशन जो आपको करना होगा कुछ इस तरीके से यहाँ पर बताया हुआ है। तो यहाँ पर देखो सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है ये वाला आपको दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको उसको लिंक को आपको ओपन करना है या अपनी जो गूगल का जो ब्राउज़र है तो यहाँ पर आपको उसको जाके सर्च करना है, यानी कि W W dot V S S C dot gov dot in, ठीक है, यानी कि W W dot Vikram Sarabhai space centre dot government dot in, ठीक है, आपको उसको ओपन करना है, ठीक है। और उसके बाद में अपनी जो भी आपकी जो क्वेरी है या फिर आपको जो इसको अप्लाई करना चाहते हो तो वहाँ पे जाके इसको आप क्या कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। पेमेंट ऑफ फीस, अब यहाँ पर देखते हैं कि फ़ीस किस किस का लगने वाला है और किसका नहीं लगने वाला है, तो उसके हम बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं साथ साथ में। तो पेमेंट ऑफ, तो बात कर लेते हैं पेमेंट ऑफ एप्लीकेशन फ़ी। तो यहाँ की फ़ीस कितनी लगने वाली है, तो यहाँ पर सबसे पहले एक लाइन लिखी है कि there will be non refundable application fees of one hundred rupees. तो यहाँ पर लिखा है कि रुपीज़ वन हंड्रेड जो आपकी फ़ीस रहेगी हर एप्लीकेशन के लिए वो रिफंडेबल नहीं होगी, ठीक है। Fee may be paid online through credit card, debit card, internet banking only through integrated S B I e pay and facility, ठीक है। यानी कि कहने का मतलब ये है आप जो फीस सबमिट करोगे वो ऑनलाइन सबमिट होगी, ऑफलाइन फीस सबमिट आपकी बिल्कुल नहीं की जाएगी, ठीक है। अगर आप ऑनलाइन करते हो तो आपके पास में डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू आप इसको सबमिट कर पाओगे, ठीक है। No other mode of payment will be accepted and fees will not, not be refundable under any circumstances, यानी किसी भी परिस्थिति के अंदर आपकी जो फीस रहेगी वो आपको रिफंड नहीं की जाएगी। एक इन्होंने अच्छी बात दी है कि अगर आप कोई फीमेल कैंडिडेट हो या फिर एससी कैंडिडेट हो या फिर एसटी हो या फिर आप कोई एक्स सर्विसमैन हो या फिर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हो, यानी कि पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी, यानी कि आप इन कितनी सी कोई सी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपकी जो फीस रहेगी आपकी, आपकी फ़ीस यहाँ पर नहीं ली जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ लिखी हुई है, candidate are exempt from payment of application fees. तो please note that the application of non exempted category without application fee will not be considered, ठीक है। तो आप इस चीज़ों को ध्यान रखना कि आप अगर आप इन कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपकी फ़ीस यहाँ पर नहीं ली जाएगी, बाकी आपकी जो भी अदर कैटेगरी है तो आपकी फ़ीस यहाँ पर ली जाएगी, ठीक है, जो कि रिफंडेबल नहीं होगी। तो बस फिलहाल इस वीडियो के अंदर इतना ही, मिलते हैं किसी नए टॉपिक पे नई वीडियो के साथ में। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन का जो बटन है उसको भी प्रेस करें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन समय पे मिलता रहे। Thank you guys.